नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त संचित, स्वागत करता हूं knowledge gate यूट्यूब चैनल के ऊपर। आ गए हैं एक नए कॉलेज की अपडेट लेके आपके पास, और वो है IIT Kharagpur. बहुत सारा प्यार पुरानी वीडियोस से आपको मिल रहा है, हमें मिल रहा है, थैंक यू सो मच। और आने वाले टाइम में बाकी जो पेंडिंग कॉलेजेस हैं उनमें भी हर एक कॉलेज के बारे में प्रॉपर अपडेट आपके पास लाते रहेंगे। तो सीधे आता हूँ इन्फॉर्मेशन पे जो हम यहाँ पे करते हैं। और पहला जो प्रोग्राम IIT Kharagpur ऑफर कर रहा है वो है जॉइंट एमटेक, यानी कि एमटेक प्लस पीएचडी, और जो कि कई सारे कॉलेजेस में जो पास वीडियोस में आपने देखा कॉलेज ऑफर कर रहे हैं। इसकी अगर अंडरस्टैंडिंग बताऊं तो जो इन्होंने मेंशन किया है कि again it will be a joint program. पूरा ड्यूरेशन तो ऑब्वियसली आप नहीं बता सकते बिकॉज पीएचडी का एग्जैक्ट टाइम नहीं पता होता, बट आइडिया ये है कि फर्स्ट ईयर में आप पढ़ना शुरू करेंगे, फर्स्ट ईयर के बाद there will be a test. और जो इन्होंने क्लियर कट यहाँ पर मेंशन किया है कि यहाँ पर आपके फर्स्ट ईयर में एट सीजीपीए होने चाहिए, वो भी बहुत कम आसान बात नहीं है, पहले बता दूं। एट सीजीपीए अगर आपका हुआ तो भी उसके बाद आपका रिटन टेस्ट होगा, आपका इंटरव्यू होगा, आपकी सूटेबिलिटी चेक की जाएगी, and if everything everybody is fine, जो भी आपके प्रोफेसर होंगे, जो गाइड होंगे, देन आपका वो जो आइडिया है वो पीएचडी में कन्वर्ट हो जाएगा। अगर ऐसा नहीं हुआ और मे बी आपका एट सीजीपीए नहीं आया या गाइड से आपकी ट्यूनिंग सही नहीं हुई, देन अगेन एक साल आपको और पढ़ना और एमटेक करके आप एग्जिट कर सकते हैं। तो मुझे तो ये अच्छा लगता है बिकॉज बहुत सारे केसेस में ना बच्चे एमटेक के लिए जल्दी प्रेफर करते हैं, ज्वाइंट प्रोग्राम में नहीं आते। तो मान लो इसका कट ऑफ अगर थोड़ा आगे भी गया तो इसमें चले जाओ, एक साल काम करो, और वैसे तो हो सकता है जान के क्या कोशिश भी कर लो तब भी एट सीजीपीए ना आए, है ना। और अगर ऐसा है कि नहीं भी करना तो रिटन टेस्ट बाद में होगा, वो खराब कर देना, है ना। तो आप एमटेक लेके भी यहाँ से बाहर आ सकते हो, वरना पीएचडी करने का मौका मिलेगा, बहुत वैल्यूएबल है। अगर आपको इंटरेस्ट हो तो आपके मजे ही आ जाने वाले हैं। तो ये बात है इस कोर्स के बारे में। यहाँ पे मेंशन किया है जो एडवर्टाइजमेंट है वेबसाइट पे, 51 डिफरेंट एरियाज हैं जहाँ पे आप काम कर सकते हैं अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो। तो ये वो पूरा कोर्स उसी के बारे में है। डेट्स की बात करूँ तो 20 मार्च से एप्लीकेशन स्टार्ट हो गई है, अभी थोड़ा समय है। एटीन्थ ऑफ अप्रैल तक इस कोर्स के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं, यानी कि एमटेक प्लस पीएचडी ज्वाइन, ठीक है। यहाँ पर एप्लीकेशन प्रोसेस आप देख सकते हैं, वेबसाइट पे जाना है। अगेन ये भी आपको आई थिंक कोप के ऊपर नहीं मिलेगा, है ना, क्योंकि ये एमटेक प्लस वो है तो आई थिंक ये उस पर नहीं मिलेगा, तो आपको यहीं पे जाके करना है। कंप्यूटर साइंस में अगर हम देखें तो आ, अच्छा ये तो अलग अलग वो है, वो वहीं पे जाके आप देखोगे इन्फॉर्मेशन तो आपको पता लग जाएगा, ठीक है। दिस इज अ स्क्रीनशॉट, आप एक बार चेक करना, इस तरह से कुछ इंटरफेस नजर आएगा। लिंक हम आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। Talking about eligibility, basic basic चीजें सब सेम है यहाँ पर, बस वही कि मार्क्स की अगर बात करें फॉर जनरल कैटेगरी आपके बीटेक में 60% एंड अबव होने चाहिए। CGPA it must be 6.5 and above अगर सीजीपीए में है तो। बाकी इसने कुछ अलग अलग रूलिंग लिखी है, उसका कोई मतलब नहीं है। एक बात जो फिर दोबारा हर आईआईटी मेंशन कर रहा है, if you are if you are a graduate from IIT only, किसी भी आईआईटी से 2020 वन या 2022 में आपने किया और अगर आपका सीजीपी एट से ज्यादा है तो भी आप without GATE score card apply कर सकते हो। उसका पूरा प्रोसेस सेपरेट है, बट आई थिंक हार्डली कुछ लोग होंगे जो इस कैटेगरी के अंदर आएंगे। So this is one idea. यहाँ पे ये बात इंपॉर्टेंट है। एमसी और एमएससी वाले लोग भी एलिजिबल है, है ना, तो उनके लिए भी एक एडवांटेज हो गया। फीस की अगर बात करें तो इन जनरल कैटेगरी फीस है फाइव हंड्रेड रुपीज एंड ये फ्री क्यों नहीं कर देते इसको यार, क्यों मांगते हैं पैसे? मे बी कुछ लोग फिर ऐसे ही आलतू फालतू अप्लाई कर रहे होते हैं, may be for this, but खैर ठीक है, दिस इज वन आइडिया। अगर सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो मोस्टली इट इज डायरेक्ट, जो कि वेबसाइट पे है, क्लियर कट है कि डायरेक्ट एडमिशन होगा। लेकिन यहाँ पर इन्होंने अक्सर लिखा है कि इनका मूड है, अगर मूड हुआ डायरेक्ट GATE स्कोर ओनली और GATE score and a personal interview. अब यहाँ पर यह भी इंपॉर्टेंट है कि they have not mention interview, they mention personal interview. But इसके भी जब हम डिटेल में जा रहे हैं तो यहाँ पर बहुत सारी चीजें लिख रहा है। आपका मोटिवेशन चेक करेंगे, सूटेबिलिटी चेक करेंगे, आपका इंजीनियरिंग में बेसिक स्किल्स या रिलेवेंट एरियाज में नॉलेज चेक कर सकते हो, फिर टेक्निकल क्वेश्चन भी हो सकता है। बट हमें लग नहीं रहा कि इंटरव्यू होगा, हमें लग रहा है most probably it will be direct admission. तो ये भी एक अच्छी बात है। और यहाँ पर हम देख रहे हैं तो क्लियर कट देखिए वेबसाइट पे भी मेंशन है, इन कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग जो एमटेक है वो डायरेक्ट आप एडमिशन ले पाएंगे। तो फिर कट ऑफ की बात आ जाती है। तो लास्ट ईयर का जो कट ऑफ है IIT Kharagpur में वो है 749 GATE स्कोर, है ना। तो GATE स्कोर के बारे में अगर जल्दी से मैं आपको बताऊं, ये पहले से हम नोट करना भूल गए, 749, ये मान लीजिए इस साल जो मैं समझ आ रहा है ये लगभग लगभग 260 के अराउंड बैठेगा। इट इज अराउंड रैंक 260 और मार्क्स लगभग लगभग 67 के करीब, 67, 68, 67.66 समथिंग लाइक दिस। तो अगर 250 260 तक है तो कॉन्ग्रेचुलेशंस, आपको IIT Kharagpur में डायरेक्ट एडमिशन कोर्स में सीएससी में एडमिशन मिल सकता है और उसके ऊपर कोई चांस नहीं है बिकॉज इंटरव्यू को से मुझे नहीं लग रहा कोई ज्यादा फर्क पड़ेगा। वैसे वो मेंशन है it's a kind of a personal interview अगर हुआ तो। तो यहाँ भी अब देखिए क्लैरिटी हमारे पास है। जो डुअल कोर्स है उसकी हमारे पास एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन नहीं, उसमें कितने इंटेक है वो वैसे भी थोड़ा सब्जेक्टिव होता है, मे भी थोड़ा ऊपर जाए, बट अगेन आंसर मेरा सेम है। आई डोंट थिंक किसी का 500 400 रैंक भी है तो उसको मिलने वाला है, किसी का 1000 रैंक है उसको एमटेक प्लस पीएचडी मिलने वाले, इस बात के चांसेस बहुत कम है। एमएस की कोई खास इंफॉर्मेशन है ही नहीं, कुछ स्पेसिफिक अंडरस्टैंडिंग है। अगर कुछ क्लैरिटी आती है विद टाइम, कोई नोटिफिकेशन आता है, कोई वेबसाइट पर अपडेट आती है तो हम आपको अपडेट करके बताएंगे। तो ये क्लैरिटी है मोटा मोटा IIT Kharagpur के बारे में। तो काफी सारे कॉलेजेस हालांकि बड़े क्लियर है और अभी जो समझ आ रहा है अभी तक जहां हम पहुंचे हैं, वेदर इट इज बॉम्बे और दिल्ली और खड़गपुर, और लास्ट वीडियो हमने किसकी की थी, और मद्रास। आई थिंक 500 रैंक पे भी कुछ नहीं मिल रहा। ये क्लैरिटी है, वेदर वो एमटेक है वेदर वो एमएस है, 500 600 पे आने वाले कॉलेजेस में क्या चांसेस होंगे, कैसे काम किया जा सकता है, उसकी अपडेट हम लाते रहेंगे। आपको किसी भी तरह की गाइडेंस, कोई काउंसलिंग चाहिए, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उस फॉर्म को फिल करिए, हम आपको हेल्प करेंगे। आपकी रैंक बहुत अच्छी है, आप एक इंटरव्यू यूट्यूब पे हमारे साथ कंडक्ट करना चाहते हैं GATE 2024-25 के एस्पिरेंट्स को गाइड करने के लिए मोस्ट वेलकम, आप भी वही फॉर्म फिल कर सकते हैं। ये जितना भी डेटा हमारे पास है, कट ऑफ और ऑल जितनी भी इंफॉर्मेशन है, ये केजी ऐप के ऊपर एक कोर्स में बिल्कुल फ्री आपको मिलेगी, तो वो कोर्स का भी लिंक आपको मिलेगा, जस्ट आपको एनरोल करना है and you can check that thing also, वहां भी आपको ये सारा का सारा इंफॉर्मेशन मिलेगा। यस, तो भगवान आप सभी को खुश रखे, इसी तरह काम करते रहिए और हम आने वाले टाइम में नए नए कॉलेज की वीडियो अपलोड करते रहेंगे। जय हिंद, जय भारत।